नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही कमाल की खबर बताने जा रहा हूं और ये खबर कुछ ऐसी है कि भारत और रूस जो दिन प्रतिदिन एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं, दोबारा बेहद करीब आ सकते हैं। और साथ ही जो भारत का एम है कि रूस पूरी तरीके से प्रो चाइना ना हो जाए, उसे भी ये रोक सकता है। तो चलिए बिना समय गंवाए इस बेहतरीन खबर को जान लेते हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोगों ने अभी तक हाइपरसोनिक मिसाइल के बारे में सुना होगा और ये सबसे खतरनाक मिसाइल मानी जाती हैं। इन्हें रोक पाना असंभव है आज की तारीख में। कारण है इनकी रफ्तार। ये लगभग पाँच मैक की स्पीड से, यानी कि आवाज़ की गति से भी पाँच गुना तेज ये चलती हैं। और इसलिए आज की तारीख में ना कोई ऐसा डिफेंस सिस्टम है, ना ही कोई इंटरसेप्टर मिसाइल है जो इन्हें इंटरसेप्ट कर सके, और इसलिए इन्हें इनविंसिबल मिसाइल भी कहा जाता है। लेकिन क्या हो कि एक लड़ाकू विमान हाइपरसोनिक रफ्तार से उड़ने लगे, वो अंतरिक्ष में भी ऑपरेट करने लायक हो जाए। जी हाँ, मैं कोई परी कथा नहीं बता रहा हूं आपको, रियलिटी बता रहा हूं। दरअसल रूस एक ऐसे लड़ाकू विमान पर काम कर रहा है जो हाइपरसोनिक रफ्तार से चलेगा और साथ ही वो अंतरिक्ष में भी ऑपरेट कर सकेगा। और इसे बना रही है रूस की कंपनी मिकोयान। जी हाँ, जो कंपनी मिग लड़ाकू विमान बनाती है वही इसका निर्माण कर रही है। इसकी डिजाइनिंग वगैरह भी फाइनल हो चुकी है और इसकी कुछ कैपेबिलिटी है वो भी निकलकर सामने आई है। सबसे पहले तो ये कि जो इसकी नॉर्मल स्पीड होगी वो होगी करीबन तीन मैक के आसपास, यानी कि हाइपरसोनिक से कम। लेकिन जब ये अपनी फुल थ्रोटल पर चलेगा, यानी कि हाईएस्ट स्पीड ये पाँच मैक को भी क्रॉस कर जाएगा, यानी कि हाइपरसोनिक रफ्तार पर भी ये उड़ सकेगा। और हाइपरसोनिक रफ्तार पर उड़ने के कारण ही दुनिया की कोई भी मिसाइल इसे पकड़ नहीं सकेगी, इसे मारकर गिरा नहीं सकेगी। इसलिए इसे भी इनविंसिबल लड़ाकू विमान माना जाएगा। और ये स्टेल्थ होगा और छठी पीढ़ी का लड़ाकू विमान होगा, यानी कि इसमें ऑप्शन होगा कि ये पायलट के साथ भी उड़ सकेगा और बिना पायलट के भी ये इसे उड़ाया जा सकेगा। इसीलिए इसे एक बेहतरीन सिक्स जनरेशन लड़ाकू विमान माना जा रहा है। और रशिया ने इसके लिए डेडलाइन भी तय कर ली है, अगले दस साल के अंदर इसे बना लिया जाएगा। और साथ ही जैसे जैसे लड़ाकू विमान का निर्माण चलेगा आगे, उसके साथ साथ ही इसमें लगने वाली मिसाइलें, जिन्हें हाइपरसोनिक मिसाइल लगेगी जो बताया जा रहा है इसमें, उनका भी निर्माण शुरू कर दिया जाएगा, ताकि लड़ाकू विमान जब बनकर तैयार हो तो उसकी मिसाइलें भी तभी तक तैयार हो जाए बनकर। पर इतना ही नहीं, बताया यह भी जा रहा है कंपनी की तरफ से कि इसे स्पेस में भी, यानी कि अंतरिक्ष में भी ऑपरेट किया जा सकेगा, जो सबसे अमेजिंग चीज होने वाली है मेरे हिसाब से। आप कहेंगे कि एक अच्छा लड़ाकू विमान है, चलिए ठीक है, लेकिन कुछ तो कमजोरी होगी इसकी भी। तो बता दो कि जो इसकी कमजोरी है वहीं पर एंट्री होती है भारत की भी। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, रूस हथियार तो बहुत अच्छे बनाता है, जैसे कि उसने एस फोर हंड्रेड बनाया, एस फाइव हंड्रेड प्रोमेथियस बना रहा है, एस फिफ्टी सेवन लड़ाकू विमान है। लेकिन जो सबसे बड़ी कमी आती है वो आती है फंडिंग के कारण। रूस के पास आज की तारीख में पैसा नहीं है और आने वाले समय में भी उसकी हालत खराब ही होगी। ऐसे में जो उसके जो फाइटर जेट के प्रोग्राम है, डिफेंस सिस्टम के जो प्रोग्राम है जिन्हें वो डेवलप करेगा भविष्य में, उसके पास इनफ फंड है ही नहीं। और बिना पैसे के होता क्या है, मैं आपको उदाहरण भी देता हूं। रशिया ने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया था अब से 10-15 साल पहले, S U fifty seven stealth लड़ाकू विमान बनाने का, लेकिन रशिया के पास उस समय भी पैसे नहीं थे, तो उन्होंने भारत के साथ कोलैबोरेशन करना शुरू किया। भारत ने हाँ भी कर दी कोलैबोरेशन के लिए और पैसा भी दे दिया। चार अरब डॉलर भारत को देने थे, बताया जाता है कि भारत ने दो अरब डॉलर दे भी दिए थे। लेकिन भारत और रूस के बीच में कुछ ऐसी बात हुई कि भारत ने अपना पैसा वापस ले लिया और S U fifty seven programme से बाहर आ गया। तो भारत के बाहर आते ही S U fifty seven programme की हालत हम सभी लोग जानते हैं। एस यू फिफ्टी सेवन को एक प्रॉपर स्टेल्थ माना ही नहीं जाता है। इंजन में भी उसके बहुत सारे फ्लॉज हैं और वो हीट सीकिंग मिसाइलों का आसानी से निशाना बन जाता है। तो यानी कि बिना फंडिंग के कोई भी कितना भी अच्छा प्रोजेक्ट हो, कितना अच्छा आइडिया क्यों ना हो, वो बर्बाद हो ही जाता है। ऐसे में रशिया को अपने mig-41 हाइपरसोनिक लड़ाकू विमान के लिए भारत की फंडिंग चाहिए ही चाहिए होगी। अगर भारत यहाँ पर फंडिंग कर देता है तो भारत यहाँ पर रूस और चीन की जो क्लोजनेस है उसे भी रोक सकता है। और आपको एक चीज़ और बता दूं कि जो mig-41 है इसको लेकर मैं एक सेपरेट और बहुत ही डिटेल्ड वीडियो लेकर आने वाला हूं। हाँ, कुछ समय जरूर लगेगा क्योंकि इसको लेकर ज़्यादा चीज़ें पब्लिक है नहीं, ऐसे में मुझे रिसर्च करनी पड़ेगी, फिर जो फैक्ट है उन्हें वेरीफाई करना पड़ेगा, तब जाकर वीडियो बनेगी। तो इसलिए मैं मेहनत पूरी कर रहा हूं, जल्द ही आपके सामने एक डिटेल्ड mig-41 की वीडियो आएगी। लेकिन अब मुझे आप कमेंट करके बताइए, क्या भारत को रशिया को फंडिंग ऑफर करनी चाहिए या नहीं इस mig-41 लड़ाकू विमान के लिए? जरूर कमेंट करके बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.